रामगण में वन और पर्यावरण बचाने के उद्देश से पेड़ बचाओ जीवन बचाओ अभियान के तहत पायोनियर फाउंडेशन रामगण के द्वारा जिले के विविने प्रखंडों के सारवजनी की जगहों में एक लाख पौधे लगाने का ने ने लिया गया इस सम्मन में स्वयम से भी संस्था पायोनियर फाउंडेशन के अध्यक्ष संजासा ने रामगण के पंचवटी होटल में प्रेस कॉंसरेंस कर बताया कि जिस प्रकार से प्रदूशन बढ़ रही है और पर्यावरण असंतुलित हो रहा है पर्यावरण में ग्लोबल वार्मिं लगताल बढ़े जा रही है लोग अपनी सुविधा के लिए सुख सुविधा के लिए एसी लगा रहे हैं गाड़ियों में घूम रहे हैं घर बना रहे हैं तो पीड काट रहे हैं तो हम लोग के लिए अब एक जिम्मभारी बन गही कि आने वाले जो जेन्रेशन है उसको अ पारियवरन को हम लोग को भचाना है अच्छा स्वस्त हवा चाहिए उक्सीजन चाहिए इस चीज को हम लोग पहले से भी पिछले बर्स भी हम हम लोगों ने लगभग एक सो पोधा आपने गाउं में ही सेउटा में लगाया उसमें लगभग लगभग 60% मतलब 60 पोधा आभी भी बहुत अथी तरह से मतलब फल फूल रहा है और इसको देख करके हम लोगों को खोसी महसूस रहा है कि उससे हम लोगों को ये अच्छा हवा मिल रहा है और पारियावरन के सुधी के लिए इससे बहुत कठनाईयों के सामना करना पड़ रहा है पारियावरन के चलते आम जनता को इसके निमित इसको देख